दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों की trading अच्छी चल रही होगी। आज जैसे दोनों स्टॉक्स ने अपने दोनों ही टारगेट्स को बहुत ही अच्छे से अचीव किया, उम्मीद करता हूं कि आज आप सभी ने प्रॉफिट बुक किया होगा। चलिए दोस्तों, हम लोग पहले एनालिसिस कर लेते हैं आज की अपनी इंट्राडे ट्रेड्स का और देखते हैं आज के जो हमारे दो स्टॉक थे उन्होंने कैसा परफॉर्म किया, और उसके बाद देखेंगे कि कल के लिए मैंने किस स्टॉक को चुना है। आज का हमारा पहला स्टॉक DLF का था, इसे बाय करना था 378 पर और शॉर्ट सेल करना था 372 पर। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक ओपन हुआ था 375.95 पर और दोस्तों इस स्टॉक ने हाई मारा 387.45 का। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक ने आज अपने बाय साइड के पहले टारगेट को और उसके बाद दूसरे टारगेट को और उसके बाद भी काफ़ी ऊपर तक गया। तो उम्मीद करता हूं कि इस स्टॉक में आप सभी लोगों ने बहुत अच्छा प्रॉफिट बुक किया होगा और यह स्टॉक आज 374.55 के नीचे नहीं गिरा, तो इस स्टॉक में आज आपको शॉर्ट सेल करने का मौका नहीं मिला होगा, सिर्फ और सिर्फ बाय करने का मौका मिला होगा और आज आपके बाय साइड के दोनों ही टारगेट्स अचीव हुए। और हमारा आज का दूसरा स्टॉक था वेदांता लिमिटेड का, इसे बाय करना था 415 पर और शॉर्ट सेल करना था 407 पर। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक ओपन हुआ था 410 पर और उसके बाद ये स्टॉक सिर्फ और सिर्फ ऊपर गया तीस पॉइंट पॉइंट थ्री जीरो का, यानी कि इसने हाई मारा आज 410.3 का और उसी के बाद ये स्टॉक नीचे गिरा और इसने आज लो मारा है 396.55 का। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक में आपको बाय करने का मौका नहीं मिला होगा क्योंकि इस स्टॉक ने आज हाई मारा है 410.3 का और इस स्टॉक को आपको बाय करना था 415 पर। इस तरह से बाय की पोजीशन नहीं बनी होगी, लेकिन दोस्तों इस स्टॉक में आपको शॉर्ट सेल करने का बहुत ही अच्छा मौका मिला होगा। जैसा कि मैंने आपको कहा था इस स्टॉक को शॉर्ट सेल करने के लिए 407 पर और आपका पहला टारगेट था 405 का, दूसरा टारगेट था 402 का। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस स्टॉक ने आज लो मारा 396.55 का। इस तरह से इस स्टॉक ने आज अपने शॉर्ट सेल के दोनों टारगेट्स को अचीव किया और उसके बाद भी काफ़ी नीचे तक गिरा। तो उम्मीद करता हूं कि इस स्टॉक में आप सभी लोगों ने बहुत अच्छा प्रॉफिट बुक किया होगा।
तो चलिए दोस्तों, इसी तरीके से हम कल के लिए स्टॉक देख लेते हैं जिसमें हम अपनी इंट्राडे की ट्रेड डालने वाले हैं। स्टॉक रहेगा होम फर्स्ट का। आप चाहें तो अपनी इंट्राडे की ट्रेड भी इस स्टॉक में डाल सकते हैं। आप इसे बाय कर सकते हैं सात सौ छियासी पर, पहला टारगेट 790 का और दूसरा टारगेट सात सौ अट्ठानवे का। अगर यही गिरना शुरू होता है तो आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं सात सौ छिहत्तर पर, पहला टारगेट सात सौ इकहत्तर का, दूसरा टारगेट सात सौ तिरसठ का। और दोस्तों इस स्टॉक में आपका स्टॉप लॉस रहेगा एट पॉइंट्स। तो दोस्तों अच्छे से trading करिए और रूल्स को लगाते हुए trading करिए। जैसे कि आप देख पा रहे हैं इस वीडियो में सभी स्टॉक्स अपने टारगेट को अचीव कर रहे हैं। तो कोशिश करिए दोस्तों आप हमेशा ही प्रॉफिट में मार्केट से बाहर निकलें, लॉस ना होने पाए चाहे प्रॉफिट कम ही हो। जैसा कि मैं आपको पहले अपने हर वीडियो में बोलता आता था, हर रोज़ कमाइए, थोड़ा थोड़ा कमाइए और लगातार कमाइए। इस आप अगर रूल को फॉलो करेंगे तो निश्चित तौर पर एंड ऑफ द मंथ या एंड ऑफ द वीक आप जब भी अपना पीएल कैलकुलेट करेंगे हमेशा ही प्रॉफिट में रहेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आप intraday trading रूल्स को फॉलो करिए, यानी कि साढ़े नौ के आसपास कोशिश करिए एंट्री लेने की। मिनिमम प्रॉफिट सबसे पहले बुक करिए, स्टॉप लॉस को मेंटेन करिए, प्रॉपर ब्रेकआउट होने पर ही एंट्री लें। कोई कंफ्यूजन लगे तो कोई ट्रेड मत लें। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप हर रोज़ trading करें ही। No trade is also a trade. इस चीज़ को अपने दिमाग में रखें और ये रूल्स जब भी आप ट्रेड ले रहे हो तो एक बार ज़रूर रिवाइज़ करें कि आपको क्या-क्या करना है और उसके बाद एंट्री लें। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें और आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें डेली intraday stocks के लिए। तो आप सभी से कल फिर मुलाकात होगी इसी समय पर। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।